दिम्पी और समर की शादी का जश्न हुआ शुरू जैमाला के दौरान अनुज और अनुपमा को याद आए अपने दिन दिम्पी समर की शादी में चोर की हुई अनुपमा के आनी वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दिम्पी और समर की शादी की शुरूआत हो चुकी है जैमाल की रस्म पूरी हो गई है सभी कपल अपने अपनी दिनों को याद कर रहे हैं ऐसे में अनुज और अनुपमानी भी अपनी शादी की दिनों को याद किया है वहीं ऐसे में बहुत बड़ा ट्रिस्ट सामने आएगा शादी में चोर की एंट्री हो गए है ये चोर नी कोई और नहीं बलकि दिम्पी की मा है दिम्पी की मा चोरी चुपे अपनी ही बेटी की शादी में इस तरह से हुलिया वदल कर आई है लेकिन जब पकड़ जाती है तो सबी घरवाले हैरान तो होते ही हैं साथ ही साथ उन्हें तसली भी होती है अनुपमा डिम्पी की मा का शुक्रियादा करती है कि वो अपनी बेटी की शादी में आए मा की आने से बेटी की शादी संपन होने के बराबर हो जाती है ऐसे में डिम्पी की मा अनुच और अब देखना बहुत दिलचस्प होगा कि बार बार अनुपमा के सामने अनुच के रिष्टे को लेकर इस तरह के बाते हो रहे हैं वहीं दूसरी और वो अमेरिका चाने का अपना फैसला ले चुकी है क्या वो अपने फैसले पर डटके रह पाएगी या फिर उतका दिल कमजोर हो जाएगा फिर से वह अपने सपनी को छोड़कर अनुच के पास चली जाएगी आप अनुपमा के डिसीजन को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं हमें अपने राए कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चानल को सब्सक्राइब करना ना भोलें